देखिए सर्दियों का मौसम आ रहा है और सर्दियों के मौसम में ख़ासतौर से Skin से रिलेटेड बहुत सारी समस्याएं होती हैं, तो ऐसे में क्या कुछ हम आयुर्वेदिक तरीके से इसको अपना सकते हैं कि पूरे सर्दियों में हमारी Skin सही हो, क्योंकि फटने की, वोट फटने की समस्या होती है, Skin डेड हो जाती है, कई तरह के डार्क सर्कल्स पड़ जाती है, बहुत सारी समस्याएं होती हैं, तो इन समस्याओं से कैसे छुटकारा पाया जाए?
जी। सबसे पहले तो अपनी Skin के ऊपर एक कटोरी कम से कम, मतलब 100-150 ग्राम सरसों का तेल लेकर के सर पे डालिए।
हम्म।
जैसे भोलेनाथ के ऊपर जल चढ़ाते हैं, जैसे भोलेनाथ के ऊपर दूध चढ़ाते हैं, उसके ऊपर वो शहद चढ़ाते हैं, वैसे अपने सर के ऊपर आप डालिएगा सरसों का तेल।
हम्म।
डाल करके उसको धीरे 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 करते पैरों की उंगलियों तक ले आइएगा, पूरे बॉडी को ऑयल मल दीजिएगा।
हम्म।
तो आप देखेंगे कि जो शरीर के ऊपर ऐसे लगता था चौबीसों घंटे कि उठने को मन नहीं कर रहा, जागने को, जाग गए, आंख खुल गई, उठा नहीं जा रहा, थकावट रहती है, ऐसे लोग, और जो शरीर जिनका शरीर चिड़चिड़ा हो जाता है, Skin चिड़चिड़ी हो जाती है, Skin खाने को आती है, मतलब ऐसे ऐसे लोगों को इस सरसों के तेल से उनको बचाया गया।
हम्म। हम्म।
और जो चल नहीं पाते थे, उठ नहीं पाते थे, वो भी सरसों का तेल एक कटोरी डेली सर पे डाल के आप मसाज कीजिए। जो मेरी बहनें सर को एक हफ्ते में दो बार धोती हैं, वॉश करती हैं, वो दो बार ही लगाएं, को तीन बार वॉश करती हैं तो वो तीनों बार लगाएं। आप ज़िंदगी में याद करोगे कि Subhash Goyal ने जो बताया था वो कमाल की चीज़ है। और सबसे बेहतरीन और चीज़ मैं बता दूं, च्यवनप्राश सर्दी का तोहफा है च्यवनप्राश।
हम्म।
च्यवनप्राश जो लेना है वो बहुत सोच समझ के लेना है। जिसका देखो च्यवनप्राश बन रहा है, जिसको देखो च्यवनप्राश बना रहा है, लेकिन आंवले की पिट्ठी का जो च्यवनप्राश होता है, असली आंवले की पिट्ठी का लिखा होगा गूगल पे जब आप जाओगे ना तो वहाँ टाइप कीजिए वैद्यवान आंवला पिट्ठी से बना हुआ च्यवनप्राश, और जिस च्यवनप्राश के ऊपर वैद्यवान लिखा है ना, वैद्यवान V A I D B A N Vaidyavan, इस पर डॉट कॉम पे जाके आप खरीद सकते हो। और ये प्योरिटी का प्रमाण है वैद्यवान, जब लग गया ऊपर तो समझो प्योरिटी है, उसमें कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। च्यवनप्राश छोटे बच्चे से लेके बड़े बुजुर्गों तक सबके लिए, चाहे बवासीर का रोग है, शुगर का रोग है, जोड़ों का रोग है, दिल का रोग है, दिमाग का रोग है, लीवर का रोग है, कोई भी बीमारी है, आप च्यवनप्राश लेंगे तो च्यवनप्राश मतलब ज़िंदगी दोबारा से जवान हो जाती है, वो शरीर को एक्टिव करता है। आप चाहे किसी भी उम्र में लेना शुरू कर दो, एक चम्मच डेली रात को खा करके, यही एक चीज़ है जिसके साथ आप दूध पी सकते हो, वरना खट्टे के साथ दूध पीने से वाइट स्पॉट की प्रॉब्लम आ जाती है Skin के ऊपर, ये मैं बता दूं आपको।
हम्म।